साथियों नमस्कार, मैं राम प्रताप सिंह कुशवाहा। आज पावन श्री संकट मोचन हनुमान जी के जन्मोत्सव अवतरण पर सभी को हमारी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएँ। आज पूर्णमासी है और जब से मोबाइल फ़ोन हाथों हाथ आ गए हैं सभी के, तब से फोटोग्राफी का बहुत चलन हो गया है। और फोटोग्राफी का भी इतिहास बहुत पुराना है, उस पर कभी विस्तृत चर्चा करेंगे। कुछ चित्र ऐसे होते हैं या कुछ फोटोग्राफ ऐसे होते हैं जो हमें पूरे जीवन याद रखना चाहिए और रहते भी हैं, लेकिन हम लोग भूल जाते हैं। तो आज छोटा सा एक ये क्लिप आप देखिए और जो आगे आने वाला सीजन है ये उसकी चेतावनी है और उसकी वार्निंग है। और इसमें हमने किसी भी तरह कोई बनावट या कोई वो नहीं की है, जो नेचुरल है, प्रकृति को ही समर्पित है और जीव जंतुओं की रक्षा के लिए समर्पित है। आपने ये छोटी सी क्लिप देखी होगी, इसको हमने यथार्थ रूप में ही रखा है। तो अब आगे जो सीजन आ रहा है, जून, जुलाई, मई का जो महीने आ रहे हैं, वो वास्तव में बहुत ही विकट होंगे गर्मी की दृष्टि से। तो हम सभी का दायित्व है कि अध्यात्म और पूजा के साथ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ सर्वोपरि तो यही है, लेकिन साथ में जीव जंतुओं की रक्षा करना, क्योंकि ब्रह्मांड में, पूरे ब्रह्मांड पे आप नज़र डालें तो सबसे प्रिय, सबसे सुंदर, सबसे महान अगर कोई कृति बनाई है तो आदमी की बनाई है। और इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं वो आदमी के लिए हैं, व्यक्ति के लिए हैं, मानव के लिए हैं। तो और ये हमारे लिए ही है, बनाई है ईश्वर ने, इसमें कोई दो राय नहीं। अब इनका उपयोग हमें कैसे करना है ये हमारे ऊपर ही छोड़ दिया है भगवान ने। तो चलिए साहब, इसमें इस मोटिवेशनल उसके द्वारा हम सब ध्यान रखें जीव जंतुओं का और अपना भी। आज का दिन आपका बहुत अच्छा हो, हमारी शुभकामनाएँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिंद। एक सड़क के किनारे अगर कोई मुरझाया हुआ पेड़ आपको इस गर्मी में झुलसता हुआ, जलता हुआ नजर आए तो उसमें भी एक लोटा पानी अवश्य डालिए। अगर वृक्ष ना लगाया हो, पौधा ना लगाया हो, तो अपने घर की बगिया में, अपने गांव के खेतों में अवश्य एक वृक्ष लगाइए। जय हो श्री संकट मोचन श्री हनुमान जी महाराज की जय हो। क्योंकि प्रकृति के अगर रखवाले हैं और सृष्टि के रखवाले हैं तो श्री हनुमान जी ही हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय।